भारत से 100 प्रतिशत टूटे चावल तथा गैर बासमती सफ़ेद चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लागू होने से वैश्विक बाजार में चावल की कुल आपूर्ति में 20 लाख टन की गिरावट आ गई है। इतना ही नहीं बल्कि चावल के वैश्विक बकाया अधिशेष स्टॉक में भी 50 से 80 लाख टन की भारी गिरावट आने का अनुमान लगाया गया है, जिससे कीमतों में तेजी मजबूती का सिलसिला आगे भी जारी रह सकता है। भारत से चावल के निर्यात में कमी आ रही है। 25 अगस्त से इसमें अब तक छियालीस दशमलव सात शून्य लाख टन की कमी आ चुकी है। अन्य निर्यातक देशों द्वारा करीब 20 लाख टन अतिरिक्त चावल की आपूर्ति की गई, लेकिन फिर भी कुल आपूर्ति में 20 लाख टन से अधिक की गिरावट आ गई। इंटरनेशनल ग्रेन्स काउंसिल के अनुसार टुकड़ी चावल एवं सफ़ेद गैर बासमती चावल का निर्यात बंद होने के बावजूद भारत 2023 से 24 के मार्केटिंग सीजन में चावल का सबसे प्रमुख निर्यातक देश बना रहेगा। वर्ष 2024 में चावल के वैश्विक कारोबार में दो प्रतिशत की गिरावट आने का अनुमान लगाया गया है, जिसका प्रमुख कारण एशियाई देशों में मांग कुछ कमजोर पड़ना बताया जा रहा है। इसमें इंडोनेशिया मुख्य रूप से शामिल है। भारत लंबे अंतराल के साथ दुनिया में चावल का सबसे बड़ा निर्यातक देश बना रहेगा। अमरीकी कृषि विभाग ने कहा है कि भारत के निर्यात प्रतिबंध का विभिन्न तरह से वैश्विक बाजार पर असर पड़ रहा है। दरअसल अनेक आयातक देश कच्चे, सफ़ेद चावल के लिए भारत पर ही काफी हद तक आश्रित रहे हैं और एकाएक इसका शिपमेंट बंद होने से उन देशों का प्रभावित होना स्वाभाविक ही है। वर्ष 2022 में भारत से अफ्रीका के उपसहारा क्षेत्र के देशों में चावल का जितना निर्यात हुआ, इसमें लगभग आधा भाग सेला चावल का था, जिसका अधिकांश शिपमेंट पश्चिम अफ्रीकी देशों को हुआ था। भारत से सेला चावल का निर्यात बंद नहीं हुआ है, बल्कि इस पर सिर्फ 20 प्रतिशत का सीमा शुल्क लगाया गया है। लेकिन सहारा क्षेत्र के जिन देशों में सफ़ेद चावल का भारी निर्यात हो रहा था, वहां इसका शिपमेंट जरूर ठप पड़ गया है। Bureau report, Market Times TV.